भारत जुडो नियायातरा में राहूल गांदी के साथ अखिलेश यादव ने आगरा में दिया एक और नया नारा नमस्कार आप देख रहे हैं दख़बरदार नियूस तो चलिए रुक करते हैं आज की प्रमकोर बड़ी खबर पर रहूल गांदी के भारत जुडो नियायतरा रविवार को आगरा से गुजर कर राजसान के लिए रवाना हो गई है राहुल बोले देश में अन्याय का दौर राहुल गांधी ने कहा ही कि देश में अन्याय का दौर चल रहा है महिला किसान नौजवान हर वर्ग के साथ अन्याय हो रहा है अन्याय से आक्रोश पैदा होता है इसलिए हमने अपनी यात्रा के साथ न्याय का शब्द जोड़ा है क केंदर में हमारी सरकार बनने के बाद MSP का कानून बना कर लागू कर दिया जाएगा। अब अखिलेश यादव का साथ भी हमारे साथ है। हमारा गटबन्दा ने केंदर सेंदर निंदर मोदी की सरकार को उखाड फेकेगा। अखिलेश ने बता है कि महबत का शहर सपा के रास्टे अध्यक्ष अखिलेश यादव ने कहा कि आगरा को महबत का शहर कहा जाता है। हम और राहुल गांदी नफरत को मिटाने की संदीश लेकर निकले हैं। वरतमान में देश का सम्विदान खत्रे में है। अखिलेश यादव ने भाचपा हटाओ, देश को बचाओ और संकत मिटाओ का नारा दिया। किसान विरोध में खड़ा अखिलेश यादव ने कहा कि सवाल किसानों के भविश्यका है। आज किसान सरकार के विरोध में खड़ा है। यह सरकार वही है जो काला कानून लाई थी और उसको किसानों के विरोत के बाद पीछे हटना पड़ा था। अब हम सब मिलकर भाजपा को हराएंगे। प्रियंका गांदी ने कहा कि हमारा गडबंदन मजबूत है और अब अखिलेश जी भी हमारे साथ आ गए हैं। तीनों नेताओं ने किया एक किलो मीटर का रोडशो तेड़ी बग्या पर सभा के बाद तीनों नेताओं ने एक किलो मीटर तक रोडशो किया इसके बाद शहर के रास्ते से गुजरते होई यात्रा आगे बड़ी जगा जगा यात्रा का स्वागत किया गया अखिलेश जो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फॉल फास्ट कोड नियर बाइ सुहागी बाइपास। आपकी बाइक वाकार को स्वक्षित एवं जिम्मेदारी के साथ आपके घर तक पहुँचाता है। तो आप देख इस बात की आज ही संपग करें।